आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नई मिठाई की recipe जिसे हम पोहा और ब्रेड से बनाएँगे। और इसे बनाना बहुत आसान है फ्रेंड्स, घर में रखे सामान से आप बहुत आराम से इस मिठाई को बनाकर रेडी कर सकते हैं और मार्केट में यही मिठाई बहुत ही महँगा मिलता है। तो चलिए इसे फटाफट से बनाते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ प्रियंका और Priyanka's masala zone में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए recipe शुरू करते हैं।
इस recipe को बनाने के लिए हमें chasni बनानी होगी। तो यहाँ मैंने एक बर्तन लिया है, इस बर्तन में हम डालेंगे दो कप चीनी और इसी कप से मेजर करके एक कप पानी का यूज करना है और इसे गैस पर चढ़ा लीजिए। उसके बाद इसे मिक्स कर लीजिए। यहाँ हमने फ्लेम को मीडियम कर रखा है। मीडियम फ्लेम पे इस chasni को तैयार करेंगे। तो पहले हम इस तरह से चीनी और पानी को मिक्स कर लेते हैं। हमें यहाँ एक तार की chasni बनाकर रेडी करनी है। तो यहाँ देखिए हमारा चीनी अच्छे से मेल्ट हो गया है। हमारा chasni ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। जब आप हाथों में इस तरह से लगाकर देखिएगा और हल्का चिपकेगा तो समझिए एक तार की chasni बनकर रेडी है। इस मिठाई में टेस्ट को बढ़ाने के लिए हम यूज करेंगे इलायची पाउडर का। इससे मिठाई में बढ़िया टेस्ट आता है। तो बस यहाँ आधा चम्मच इलायची पाउडर इसमें डाल दें और इसे मिक्स कर दें। मिक्स करने के बाद गैस ऑफ कर दें और कवर करके इसे साइड में रखें। तो यहाँ हमने गैस को ऑफ कर दिया है। अब हम इस chasni को कवर करेंगे और साइड में रखेंगे। और अब आगे की तैयारी करते हैं। तो इसके लिए हमने एक कप लिया है पोहा। इस पोहा को हमें ग्राइंडर जार में डालकर बिल्कुल फाइन पाउडर बनाकर रेडी करना है। तो चलिए हम फाइन पाउडर जब तक बना रहे हैं, हमने यहाँ एक कढ़ाई में एक कप दूध का यूज किया है और हमने यहाँ तीन स्लाइस ब्रेड का यूज किया है। तो ये वाइट ब्रेड है और वाइट ब्रेड का ही हमें इसमें यूज करना है। तो बस वाइट ब्रेड के जो साइड के पोर्शन रहते हैं ना, जो ब्राउन कलर का रहता है, उसे बस अलग कर लीजिए और ब्रेड को इस तरह से टुकड़ा में करके इसमें डाल दीजिए। हमने यहाँ पाउडर भी तैयार कर लिया है, जो पोहा का पाउडर बनाया था उसे भी अब हम इसमें मिक्स कर देंगे और इन दोनों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। जैसे जैसे आप मिक्स करेंगे ये बिल्कुल आटा की तरह दूध के साथ घुल जाएगा। तो हमें इसे लगातार चलाते रहना है। यहाँ फ्लेम को मैंने मीडियम कर रखा है। आप चाहें तो हाई फ्लेम पे भी इसे बना सकते हैं, लेकिन आपको लगातार चलाते रहना होगा। तो इस तरह से आप लगातार चलाते रहिए, आपको सात से आठ मिनट में ये बनकर रेडी हो जाता है। और जैसे जैसे आप इसे मिक्स कीजिएगा ये डो फॉर्म में आते जाएगा। तो बस इसी तरह से आप मिक्स करते जाइए और ये ड्राई होता चला जाएगा।
जैसे आप पूरी पराठा के लिए डो बनाकर रेडी करते हैं, उसी तरह से इसका भी डो बनाकर रेडी करना है। तो यहाँ मैं जैसे जैसे इस बैटर को मिक्स करते जा रही हूँ, ये डो फॉर्म में आते जा रहा है। तो बस इसी तरह से इसे मिक्स करते रहिए। इसे सात से आठ मिनट में बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए, मेरा जो ये डो है बिल्कुल रेडी हो चुका है। और जब इसे आप प्लेट में निकाल कर ठंडा कीजिएगा तो थोड़ा ये और भी ड्राई होता है। तो बस हमारा ऑलमोस्ट ये डो रेडी हो गया है। अब हम गैस को ऑफ करेंगे और एक प्लेट में इसे निकाल कर रेडी करते हैं। तो यहाँ मैंने एक प्लेट ले लिया है, इसमें हम इस डो को निकाल कर रख लेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं ये थोड़ा और ड्राई हो गया है और इसे ठंडा होने के बाद हम बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे आप आटा लगाते हैं ना, उसी तरह से इसे मिक्स करके हमें बनाना है। तो यहाँ देखिए हमने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है। अब हम इसे मिक्स करेंगे। तो मिक्स करने के लिए मैं यहाँ थोड़ा सा घी का यूज कर रही हूँ। इससे तो एक मिठाई में भी टेस्ट बढ़िया आता है जब आप घी इस तरह से लगा के इसे मिक्स कीजिएगा तो, और इस मिठाई में एक चिकनाई सी भी आएगी। तो बस इसे हाथों में थोड़ा सा घी लगाकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए, बिल्कुल अच्छे से मिक्स कीजिए। जैसे आप आटा लगाते हैं उसी तरह से इसे गूंथ लेना है और आप देखेंगे कि बिल्कुल ये स्मूथ सा डो बनकर रेडी हो जाएगा। और इसे आप अपने साइज के अकॉर्डिंग छोटा-छोटा पेड़ा बनाकर रेडी कर लीजिए। तो बिल्कुल स्मूथ सा डो देखिए रेडी हो गया है। अब हम इसे अपने साइज के अकॉर्डिंग छोटा बड़ा पेड़ा बनाकर रेडी कर लेंगे। तो जब भी आपको कुछ मीठा खाने का मन करे, इसे फटाफट से घर में रखे सामान से बनाकर रेडी कर सकते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ देखिए मैंने बॉल को बनाकर रेडी कर लिया है और बिल्कुल ये स्मूथ चिकना सा बॉल बनकर रेडी हो गया है। कहीं से कोई क्रैक आपको इसमें नहीं दिखेगा और बहुत ही कम समय में ये बनकर रेडी हो जाता है और ज़्यादा चीज़ की भी इसमें ज़रूरत नहीं, ज़्यादा इंग्रेडिएंट की इसमें ज़रूरत नहीं होती है। तो यहाँ मैंने सारे बॉल को इसी तरह से रेडी कर लिया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए यहाँ मैंने एक कढ़ाई का यूज किया है। इस कढ़ाई में हमने तेल का यूज किया है। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल की जगह घी का भी यूज कर सकते हैं। और इस मिठाई को हमें एक साथ आठ या दस पीस इकट्ठा डालना है, जिससे कि आपका जो ये मिठाई है जब तेल में फ्राई होगा तो बिल्कुल एक कलर में आएगा। तो इसी तरह से आप आठ से दस मिठाई को एक साथ तेल में डालिए और इसे हल्के हाथों से इस तरह से मिक्स करते जाइए। इसे हमें गोल्डन ब्राउन कलर करना है। और यहाँ देखिए मैं एक साइड से इसे मिक्स करते जा रही हूँ हल्के हाथों से और ये एक कलर में आते जा रहा है। तो इसी तरह से हम इसे हल्के हाथों से मिक्स करते रहेंगे और ये गोल्डन कलर में आ जाएगा।
तो यहाँ देखिए, इस मिठाई का कलर गोल्डन हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। तो ये पोहा और ब्रेड से बहुत ही स्वादिष्ट रसगुल्ला बनकर रेडी होता है फ्रेंड्स। ये gulab jamun खाने में इतना टेस्टी लगेगा, आपको लगेगा ही नहीं कि आपने इसे बिना मावा, बिना मिल्कमेड या बिना पनीर के बनाया है। तो यहाँ मैंने इसे तल कर निकाल लिया है। अब हम दूसरा बैच भी इसी तरह से तल लेंगे। तो अब हमें gulab jamun को chasni में डिप करना है। तो गर्मा गर्म chasni में इसे डिप करते जाइए। तो यहाँ मैं कवर को हटा ली हूँ और gulab jamun डालने के बाद इसे हम फिर से कवर कर देंगे और आधे घंटे बाद इस gulab jamun को आप खा सकते हैं। आधे घंटे में ये बिल्कुल chasni में डिप होकर soft हो जाता है। तो इसी तरह से हम सारे gulab jamun को तलकर रेडी करेंगे और chasni में डिप करते जाएंगे। तो लीजिए, हमारा बढ़िया सा soft gulab jamun बनकर रेडी है। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, कोई कह ही नहीं सकता है कि आपने इसे ब्रेड और पोहे से रेडी किया है। बिल्कुल soft gulab jamun, रसीला gulab jamun बनकर रेडी है। इस recipe को आप एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा। तो जब भी कुछ मीठा खाने का मन करे तो फटाफट से इस recipe को बनाकर रेडी कर सकते हैं। और ये बहुत ही soft gulab jamun बनकर रेडी हो गया है। तो यहाँ मैं आपको एक टच करके दिखाती हूँ ये कितना soft gulab jamun बनकर रेडी हुआ है। बिल्कुल रसीला और soft gulab jamun बनकर रेडी हो गया है। तो आपको मार्केट से पैकेट लाने की भी जरूरत नहीं है, न मावा घर में यूज करना है, न पनीर यूज करना है।
तो इस recipe को एक बार बनाकर जरूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी recipe आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और बेल आइकन को हिट करना ना भूलिए। मेरे नए नए रेसिपीज देखने के लिए हमारे साथ बने रहिए। फिर मिलेंगे किसी और नए recipe के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।